आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
नमस्कार दोस्तों, प्रश्न है रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन के लिए उत्तरदायी एंजाइम है। तो दोस्तों हमें बताना है कि रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन के लिए उत्तरदायी एंजाइम कौन सा है। ठीक है, तो दोस्तों बात करें अगर रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन की, ठीक है, किसकी, रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन, ठीक है, तो दोस्तों सभी जानते हैं कि ट्रांसक्रिप्शन में क्या होता है। ठीक है, यहाँ पर हम सिर्फ ट्रांसक्रिप्शन की बात कर रहे हैं और ट्रांसक्रिप्शन में जो डबल स्ट्रैंडेड डीएनए होता है, ठीक है, द्विरज्जुक डीएनए, इससे एकल स्ट्रैंड का क्या बनता है, संदेशवाहक आरएनए यानी कि एमआरएनए बनता है। ठीक है, यह प्रक्रिया ट्रांसक्रिप्शन कहलाती है। और दोस्तों जब क्या होता है, आरएनए से डीएनए बनता है, ठीक है, double strand, so single strand RNA होता है, इससे जब डीएनए बनाया जाता है, ठीक है, तो यह प्रक्रिया क्या कहलाती है, रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन कहलाती है। ठीक है, और इसमें जो डीएनए बनता है इसे क्या कहते हैं, पूरक डीएनए या कॉम्प्लीमेंट्री डीएनए, और शॉर्ट में इसे सीडीएनए भी कहते हैं। ठीक है, और इसके लिए जो एंजाइम उत्तरदायी होता है, ठीक है, क्या होता है, एंजाइम उत्तरदायी होता है, वह कौन सा होता है, रिवर्स, ठीक है, रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज, ठीक है, रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज एंजाइम इसके लिए उत्तरदायी होता है। तो दोस्तों यह एंजाइम जो क्या होते हैं, जो रिट्रोवायरस होते हैं, ठीक है, कौन से वायरस होते हैं, रिट्रोवायरस उनमें होता है। और यह रिट्रोवायरस क्या करते हैं, इनका जो अनुवांशिक पदार्थ आरएनए होता है उसे डीएनए में परिवर्तित कर लेते हैं या परिवर्तित करते हैं, किसमें, पोषक कोशिका के अंदर। तो दोस्तों अगर बात करें विकल्पों की तो पहला है आरएनए पॉलीमरेज, दूसरा है रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज, तीसरा है डीएनए पॉलीमरेज और चौथा और आखिरी विकल्प है ट्रांसक्रिप्टेज। तो दोस्तों आरएनए पॉलीमरेज जो होता है यह क्या किसके लिए उत्तरदायी होता है, ट्रांसक्रिप्शन के लिए उत्तरदायी होता है, यानी कि आर डीएनए से आरएनए बनाने के लिए। दूसरा है रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज। तो दोस्तों रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन के लिए उत्तरदायी होता है, यानी कि आरएनए से डीएनए बनाने के लिए। तीसरा है डीएनए पॉलीमरेज। तो दोस्तों डीएनए पॉलीमरेज डीएनए से डीएनए बनाने के लिए, यानी कि प्रतिकृतिकरण के लिए रेप्लिकेशन। और चौथा और आखिरी विकल्प है ट्रांसक्रिप्टेज। तो दोस्तों ट्रांसक्रिप्टेज किसके लिए होता है? एक प्रकार का आरएनए पॉलीमरेज होता है जो कि ट्रांसक्रिप्शन के लिए होता है, यानी कि डीएनए से एमआरएनए बनाने के लिए। तो यहाँ पर हमारे प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा दूसरा विकल्प। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।